उत्तर प्रदेश के प्रियागराज जिले में एक दरोगा की संदिक्त परिस्तितियों में मौत की सूचिना से हड़कम्प मच गया। पुलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुचे हैं और इस मामले की गहनता से जांच परताल की जा रही है। यही सूचना पर ठाना प्रभारी नवाब गंज मैफोर्स उनके जहां रहते थे वहाँ पहुचे। तो देखा कि हैसाई अतुल कुमार सिंग क्योंकि दो हजार फोला बैच के हैसाई हैं थाना नवाब गंज के तैनात हैं। इनकी पत्नी और इनकी मा बच्चे प्यार लखनों में रखें। यह इनका मृत शरीर इनके किराय के कमरे के निकट मिश्थित बात्रूम में पढ़ा हुआ है। अंडर्वेर के ओल पहने हुए हैं। और फगल में पाल्टी भरी हुई रखी है, मग रखा हुआ है। चपल बात्रूम के बाहर है, बात्रूम पूरी तरह से पुला हुआ है। और वहीं पर मॉबाइल पोन भी स्विच आप अलग में पढ़ा हुआ। बातिया ने कोई संदिक्ठ चीजें आसपास नहीं मिली ही। इनके सरीर पर कोई छोड का निशान नहीं तक के दिति में इनकी बाडी मिली है। उसके लिए डाक्टरों के पैनल से पोस्टमाटम करा जागा फिलाल अभी ये रहस्ट बना हुआ है कि दरोगा की मौत कैसे हुए लेकिन पूरे मामली की जाँच अभी जारी है इस घटना से परिजनों का रोडो कर बुरहाल है पंजाब के सिरी टीवी के लिए प्रियाग राज से सैयद रिजा की रिपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद